Hello guys, welcome to the Maniesh Paul podcast. मैं हूं maniesh paul. ऑब्वियसली अपने पॉडकास्ट का नाम अपने नाम पे रखा है, बट आज मैं आपको बताऊं कि जो मेरी गेस्ट यहाँ पे आई हैं वो आज आखिरकार यहाँ पे आई कैसे, क्या हुआ। ये मेरी बड़ी अच्छी दोस्त है। हम एक फ़्लाइट में बैठे थे, आ, सवा दो घंटे की फ़्लाइट में हम लोग सवा दो घंटे बात कर रहे थे नॉन स्टॉप। और वहाँ मुझे हुआ, मैंने कहा यार तुम मेरे पॉडकास्ट पे अब तक कैसे नहीं आए हो। ये जो है कमाल की एक्ट्रेस हैं, मेरी बहुत अच्छी दोस्त हैं और कमाल की ह्यूमन बीइंग है। Please welcome Kubbra Sait. Kubbra, welcome to the podcast.
Yay! Thank you, thank you, thank you.
क्या बात है यार, मतलब मजा आ गया।
मैं सच में बोलूं क्या कि हमारी ऑडियंस को कि एक्चुअली मुझे आपके साथ बात करके इतना मजा आया कि मैंने खुद प्लग कर लिया अपने आप को कि प्लीज यार मुझे बुलवा लो अपने पॉडकास्ट में, मुझे बात करनी है।
हाँ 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 यार यही हुआ एक्चुअली। हम लोग you know you know <laughs> जब हम लोग बात कर रहे थे मैंने कहा हम लोग इतनी बातें करते हैं और हम लोग ना लाइफ डिस्कस करते हैं, हम लोग सडनली डिफरेंट लोग हो जाते हैं।
हाँ,
सडनली ऐसे ऐसे यार ये बातें तो सबको जाननी चाहिए, you know.
और हमने ऐसी बातें कभी नहीं की हैं बिकॉज मैं आपको इतने सालों से जानती हूँ, आपने मुझे देखा है जब मैं you know वो you know you the side MC और you are the star of the show.
कभी नहीं की थी। हाँ हाँ, correct correct Correct.
फिर मैं जा रही हूँ स्टेज पे लोगों को इंटरेक्ट मतलब थोड़ा हाइप कर रही हूँ, फिर मैं उन, आपको इंट्रोड्यूस कर रही हूँ, फिर आप आते हो ना, फिर लोग आपके हाथ से खा रहे हैं, it's like it's just insane right.
हाँ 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 हाँ, करेक्ट। <laughs> या
But the first time मुझे ऐसा लगा कि यार मैं आपके दिल के करीब हूँ, वो तब हुआ जब मैंने एक्चुअली आपके गणेश जब आपके घर पे गणेश चतुर्थी होती है, मैंने आपके गणेश चतुर्थी की जो शामें हैं, मैंने गेट क्रैश किया था आपके घर।
हाँ, यस यस, हाँ हाँ। <laughs> Yeah, honestly, that was the first time. Suddenly, I see Kubbra walking in. I said, okay, but you know, but honestly, मेरे घर पे गणपति ऐसे ही होते हैं, दरवाजा खुला होता है and everybody just walks in and I love it, you know.
Okay,
And honestly, uh, वो एक तरीका था गणपति बप्पा के जरिए तुम्हारा हमारी लाइफ में एंटर करना, और वो ऐसा हुआ कि अब तुम हमारी फैमिली हो। So you know that that is Kubbra for us and you know it's never कि मुझे कुबरा को इन्वाइट करना पड़ता है।
thank you, thank you.
uh, हाँ यस, कुबरा अपने आप आती है and we love it, you know.
नहीं, अब मैं अपने आप को इनवाइट कर लेती हूँ।
But but Kubbra आज यहाँ पे बहुत सारी बातें होंगी, but let me tell you पहले ही बिफोर हैंड कि हम लोग यहाँ पे बहुत ही इंटेंस और सीरियस बातें करते हैं और कई पर्सनल क्वेश्चंस मैं पूछता हूँ।
जी। हम्म
And I want to start this podcast with a very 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 personal question.
ji.
Are you ready for that?
या
If you want to back out you can.
No, नहीं, इतना मेकअप वेकअप पहन के, कपड़े वपड़े पहन के आई हूँ यार, आप बैकअप करना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा।
Now alright? बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, अब नहीं नहीं हो सकता। एंड uh, जो पहला पर्सनल क्वेश्चन है तुम्हारे लिए वो है, 79 को हिंदी में क्या कहते हैं?
I think I should have backed out,
<laughs> Yeah, so come on, you have to tell me 79 को हिंदी में क्या कहते हैं?
I should have backed out.
अगर नहीं आता तो एक और इंटेंस क्वेश्चन है मेरे पास।
नहीं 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 चाहिए आपके इंटेंस क्वेश्चंस, मैं जा रही हूँ, मेरा हो गया। Thanks a lot. I think it's अस्सी, नो एटी इज अस्सी,
ब्रिलियंट, ये हुआ कमाल का जवाब। 79 को हिंदी में 80 कहते हैं और 80 को पता नहीं हिंदी में क्या कहते हैं।
एटी को अस्सी कहते हैं।
Because can I tell you this मैं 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 Bangalore से हूँ।
Well seven हाँ। हाँ तो Bangalore में सेवेंटी नाइन को हिंदी में बोलते नहीं है ये क्या बात हुई यार?
नहीं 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 तो नहीं, ये बात नहीं है।
<laughs> ओके
तो तो मैं सेकंड लैंग्वेज हिंदी हुआ करती थी।
हाँ हम्म,
इसीलिए हिंदी फिर भी थोड़ी थोड़ी मोटी थोड़ी मोटा मोटी थोड़ा ठीक ठाक टैक्स ऐसा है ओके नो यार सीरियसली लिसन टू दिस इतना मतलब बूबू किया है लाइफ में।
हाँ। ओके let's let's watch the cover up cover up या हाँ। हाँ हाँ हाँ।
तो हिंदी के पेपर्स लिखने जाते थे ट्वेंटी वन ट्वेंटी टू मैं रखती थी बीस पर एक बीस पर दो बीस पर तीन बीस पर चार बीस पर तो मुझे पता ही था इक्कीस बाईस तेईस।
हाँ।
आप ऑन के सेवेंटी नाइन पे मैंने कभी मतलब ये तो सिलेबस में ही नहीं आया था।
देखा सिलेबस में नहीं था बट चलिए बता देते हैं सेवेंटी नाइन को उनासी कहते हैं और उसके बाद आता है अस्सी।
उबासी से कहते हैं।
यार मतलब ये अच्छा था यार। मतलब उबासी अस्सी तो ये भी कई लोग सीख सकते हैं। बट यार Kubbra you know I am so happy और मुझे सडनली मैं तुम्हें देख रहा था मेरे दिमाग में एक ही गाना आ रहा था वो था कुक्कू कुक्कू कु कुक्कू कुक्कू सूरत है कितनी भोली हाँ। कुक्कू कुक्कू कु कुक्कू कुक्कू।
कुकु कुकु
यार कुक्कू कुक्कू मतलब जिसकी एक्टिंग में भी है गोली। अब मैं इतना एकदम कॉन्फिडेंटली बोल सकता हूं कि अगर हम ओटीटी पे आइकॉनिक कैरेक्टर्स की बात करें सो कुक्कू का नाम डेफिनेटली उस लिस्ट में है। I think the way you played the character it was amazing we all were so happy for you मैंने देखा मैंने कहा अरे यार ये तो अपनी कुबरा है क्या कमाल कर रही है यार। Kubbra how did Kuku happen
um I think वो इट नीड्स वो कहते हैं ना मैनिफेस्टेशन एक बहुत बड़ी चीज़ होती है लाइफ में और है ना?
हाँ I I really believe in that मैं बहुत बिलीव करता हूँ उसमें। मैं बहुत बिलीव करता हूँ।
आई थिंक एक इंटेंशन था कि कुछ करना है और जो मैं कर रही थी मैं उसके साथ बहुत खुश थी मगर कुछ आगे बढ़ वो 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 मोमेंटम नहीं था you know it felt like वो जो ऑयल है ना व्हील्स के वो वो ठीक तरह से ऑयल नहीं थे तो हम मैं मोशन में नहीं थी।
हाँ। हम्म। हाँ। वाह या हम्म हाँ। हाँ। हाँ।
तो इट फेल्ट लाइक कहीं ना कहीं मैं रुकी हुई हूँ।
हम्म।
मगर गॉड्स वेरी ग्रेट यार।
हम्म
एक दिन मैं बेगल शॉप गई जो बांद्रा में है और मैं वहाँ कभी नहीं जाती हूँ ब्रेकफास्ट के लिए मुझे बेगल्स पसंद भी नहीं है।
हम्म। हम्म। ओके।
तो मैं वहाँ पहुँची बिकॉज़ बहुत लोग कहते हैं कि यार बेगल शॉप बांद्रा में हो यार बेगल शॉप नहीं गया तो तुमने क्या खाया लाइफ में?
हम्म। हाँ।
तो मैंने कहा ठीक है चलिए जाते मैं वहाँ गई अंकुर तिवारी और स्वानंद किरकिरे वहाँ थे उस दिन सुबह में।
हम्म हम्म हम्म।
तो स्वानंद सर ने देखा कहा ए इसको कुछ ए इसको बोलो यार करने के लिए ये बहुत अच्छी एक्टर है। एक मैंने कहा हाँ वो तो मैं ये तो नहीं तो करती क्यों नहीं है कुछ?
ना। <laughs> ऑब्वियसली।
तो करती मैंने अभी तो किया गोइंग वायरल मैंने किया है मैंने रेडी किए सुल्तान किए ये वो मैंने सब तो किया है और मैं कर ही रही हूँ।
हम्म। हाँ। हाँ, फ़िल्म करी थी या हाँ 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 हाँ।
तो मुझे कभी नहीं लगा कि मैं जो कर रही हूँ ना वो छोटा है कम है।
हाँ। हम्म।
मुझे हमेशा लगा जो मैं कर रही हूँ अच्छा है यार बेस्ट है यार ये ये हो रहा है।
बेस्ट है हाँ। हम्म हम्म।
और हमारे कौन से गॉड फादर है इस इस सिटी में या और ये सिटी ऑफ़ ड्रीम्स है।
हम्म। एब्सोल्युटली। हम्म।
तो यहाँ पे अपने सपने खुद देखने पड़ते हैं और साकार भी खुद हो जाते हैं।
हम्म। हम्म।
तो जब Swanand sir started challenging me bagel shop पे आई थिंक उस वक्त अंकुर तिवारी को एक आइडिया आया कि अच्छा ये करती है क्या?
हम्म। हम्म।
क्योंकि तब तक किसी को नहीं पता था, मुझे खुद नहीं पता था।
हम्म। हम्म। हम्म।
मैं खुद हिचकिचाती थी ये कहने के कि, कहने के लिए कि मैं एक्टर हूँ।
हम्म।
पहले एंकर निकलता था और वो भी कॉन्फिडेंटली, क्योंकि मैं बहुत अच्छी एंकर हूँ।
हम्म। हम्म। हम्म।
मगर एक्टर, ये तो मुझे कोई अंदाज़ा ही नहीं था कि अगर मौका मिलेगा मैं कर पाऊंगी या नहीं।
हम्म। हाँ। करेक्ट।
पर जब स्वानंद सर ने मेरे को थोड़ा प्रोब किया तब मैंने कहा ओके मैं शायद हूँ।
हाँ। हम्म। हम्म।
तो बात ख़त्म हो गई, मैंने बेगल खाया, घर चली गई।
हम्म।
उस शाम को मुझे अंकुर तिवारी का फ़ोन आया एंड he said कि there something big, it just happened कि मैं Zoya Akhtar, as the legend goes as they say ना, because I was not in the room, तो वो कहते हैं कि जोया अख्तर थी, अनुराग कश्यप थे और हम बात कर रहे थे, he is looking for someone to play the role of a transgender, कुछ फ्रंटल न्यूडिटी विडिटी है, तो uh, हाँ मुझे लगता है तू कर लेगी।
हम्म। हम्म। या। हम्म।
मैंने कहा यार इस आदमी को इतना कॉन्फिडेंस है, मैं शायद इनसे मिली हूँ पाँच छः बार अपनी लाइफ में और इन्हें पता है कि मैं कर लूँगी, मुझे क्यों नहीं पता कि मैं कर लूँगी।
हम्म। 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 हाँ।
तो शायद मैंने उसी जज्बे के साथ ये ऑडिशन के लिए गई थी मैं, और पहले दो ऑडिशन मैंने इतना बुरा किया ना, उफ इतना बुरा।
हाँ।
और आप एक्टर हो, आपको पता है जब आपने गंदा ऑडिशन किया है किसी को पता चले ना चले, आपको पता जरूर चलता है।
<laughs> हाँ। मतलब हम ऑडिशन के बाद हमारी मुंडी ना अपने आप नीचे हो जाती कि यार हाँ ठीक है।
हाँ नहीं चलो फिर what can I do to like up my own spirit right now?
फिर हम बाहर जाके फिर अपने इवेंट मैनेजर्स को कॉल करते, कोई शो है?
<laughs> मैं आइसक्रीम खाती हूँ यार, मतलब मुझे पता है कि मैंने गंद किया है।
<laughs> गंद किया है। हाँ।
तो मैं गई, मैंने कहा ठीक है ऑल राइट। फिर एक दिन अनुराग कश्यप का मैसेज आया, हाय दिस इज अनुराग।
हम्म।
तो मैंने कहा व्हाट्सअप, मैंने कहा अनुराग है, कोई अनुराग होगा यार, कितने अनुराग होते हैं।
हाँ हाँ हाँ।
फिर कुछ पाँच छः मैसेज के बाद मुझे पता लगा कि ये द अनुराग कश्यप है और उनका डीपी जो हम बात कर रहे थे, डीपी मुक्काबाज था।
अनुराग कश्यप है। हाँ। अच्छा।
तो मैंने कहा ओ माय गॉड, मगर अब बहुत लेट हो चुका था, तो मैं अब मैं सर्वर नहीं बुलाने वाली हूँ, ये अनुराग है।
हाँ। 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 हाँ।
तो अनुराग ने कहा ऑडिशन किया, मैंने कहा हाँ, नहीं वापस जाओ, ऑडिशन किया, इस बार कुछ सही लगा uh, कि मैंने ठीक किया था।
हम्म। हम्म।
और मैंने ये लाइन काफ़ी इंटरव्यूज़ में मैं बोल चुकी हूँ, मगर मेरे लिए बहुत स्पेशल लाइन है।
हाँ। हाँ।
मैं लेटी हुई हूँ बेड पे, नवाज मेरे साथ लेटे हुए हैं गायतोंडे, और वो कहते हैं दी कुकू का जादू है क्या?
हाँ। हम्म। हाँ। हम्म। हम्म।
तो मैं अपने बालों के साथ खेलती हुई कहती हूँ कि जादूगर से कभी उसके जादू के बारे में नहीं पूछते, दुनिया से पूछ।
हाँ। हाय हाय। आय हाय हाय, क्या बात है।
<laughs> जब ये मैंने किया ना, ये ये जब फीलिंग आई ना, मैंने कहा ये रोल मेरा है, ये मैंने कर लिया, ये है मेरा रोल।
हाँ हाँ। बस मेरा क्या बात। हाँ।
फिर फोन ही नहीं आया।
अब क्या करना है यार, अभी कोई आया ही नहीं है, अब अब कैसे होगा, क्या होगा।
हो गया। हाँ, हाँ।
तो फिर 26/11, अ, जब, अ, हम एक मेमोरियल कर रहे थे at, uh, the Gateway of India, uh, national anthem हो चुका था, अमिताभ बच्चन ने रिसाइट किया था नेशनल एंथम।
हाँ। हम्म। hmm. हम्म, जी।
मैं अमिताभ बच्चन की बहुत बड़ी फ़ैन हूँ लाइक एवरी वन एल्स, तो मैं पीछे खड़ी थी कि बच्चन साहब के साथ एक फ़ोटो हो जाएगी।
हम्म, नया। हम्म, हाँ।
मैसेज आया, can we speak, it was from the Anurag.
हाँ।
तो मैंने कहा बच्चन साहब हम मिलेंगे ज़रूर लाइफ में, मगर अब ये बहुत इंपॉर्टेंट है।
ओके। हाँ। हाँ।
तो मैंने बैग वैग और हील्स के साथ भागा नहीं जाता बॉस, तो मैंने हील्स अपने हाथ में पकड़े, नंगे पैर मैं अपनी गाड़ी के पास भागी।
हाँ। दौड़ी। हाँ।
और फिर सवालों का सिलसिला शुरू हुआ, तो what are you doing, how are you doing, इतने लंबे लंबे सवाल। और फिर उसके बाद इतनी बार मुझसे कहा कि you are not right, you are not right, ये लोग बोल रहे हैं दिक्कत है, वो लोग बोल रहे हैं दिक्कत है, ऐसा वैसा।
हम्म। हम्म।
मैं कह रही हूँ इतना क्यों बोल रहे हो, अगर ना है तो मना कर दो ना यार, इतना ही बोल रहे हो तो मतलब क्यों इतनी टॉर्चर क्यों कर रहे हो मेरी।
हाँ, हाँ, हाँ।
तो शायद किसी उस लंबे you know conversation which was obviously one sided because I was just like तो मैंने शायद ऐसा ऐसा कुछ किया होगा, तो फिर उनकी भी साई निकली, वो भी बोला but I think we have decided to go with you.
हम्म। hmm. या, हम्म। <laughs> Wow.
Wow,
<laughs>
ये होता है यार, ये इसको हाँ कहते हैं, ये इसको कहते हैं बड़ा break.
हाँ। हाँ।
Because at that time Anurag Kashyap के साथ काम करना, नवाजुद्दीन सिद्दीकी के साथ काम करना, Phantom Films was still really huge at this point, right?
Yeah, man, obviously. Hmm. Yeah, yes, absolutely.
It was one of the biggest like production houses that one would look forward to work with in the indie space और call it whatever space.
They were. Yeah. Yeah, very true. Hmm.
मेरे लिए बहुत बड़ा था।
Hmm. Hmm.
नेटफ्लिक्स वेटफ्लिक्स तो मैं भी न्यू ही थी, मगर मैंने कहा इतना बड़ा प्लेटफॉर्म है।
Hmm. हाँ.
And to think of it, आज जब उस शो का प्रेस कॉन्फ्रेंस हुआ था ना, आई थिंक उसी दिन मैंने मैनिफेस्ट किया था, क्योंकि उस स्टेज पे राधिका आप्टे बैठी थी, नवाजुद्दीन बैठे थे, सैफ अली खान बैठे थे, और मुझे लगा मुझे उस स्टेज पे होना चाहिए था, मुझे ऐसे लगा।
Hmm. Hmm. हम्म। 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 हम्म।
एंड ये बात मैं एक्चुअली आज ही रियलाइज़ कर रही हूँ, इट्स इंटरेस्टिंग बिकॉज उसकी बड़ी चर्चा हो रही थी, यू नो प्रेस किट्स बट रहे थे, न्यूज़ में था कि ये बहुत बड़ा शो होने वाला है।
हाँ, हाँ। हाँ, करेक्ट। हम्म। हम्म, हम्म।
और I think in honesty, Sacred Games was the first breakout show for the OTT space in India.
hmm, Hmm.
And, uh, it was right after that जब रिलीज हुई थी ये, वो एमीज इंटरनेशनल में नॉमिनेट हुए थे हम लोग।
हम्म। हाँ।
तो as they say, rest is history, man. Yeah.
Absolutely यार, देखा क्या जर्नी होती है। मैं डेफिनेटली उस बेगल शॉप का एड्रेस बहुत से लोगों को दूँगा जो चाहते हैं कि बेगल खाते खाते आप बेगल नहीं रहेंगे, मतलब बेघर नहीं रहेंगे, आप भी बड़े-बड़े रोल्स पा पाएँगे।
<laughs> बहुत सारे लोग वहाँ पे जाते हैं और आप <laughs>
लेकिन यार ऐसा होता है जब हम बहुत अच्छा काम करते हैं ना तो कई बार अ, हमारे फेवर में जाता है, कई बार उल्टा भी हो जाता है।
Very good point.
यार मतलब आपने इतना अच्छा काम किया है, आप तारीफ तो ले रहे हैं लेकिन आप कंफ्यूज हो रहे हैं कि मेरी तारीफ कर रहा है कि नहीं। Because Kubbra के साथ ये हुआ कि बहुत से लोगों को ये लगा कि Kubbra ट्रांसजेंडर ही है।
जी, इनफैक्ट डे फोर मैं प्लेन ले रही हूँ because मुझे पता था कि कुछ भयंकर होने वाला है, कुछ ऐसा विस्फोट होने वाला है, ऐसा फीलिंग था।
हाँ। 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 हाँ।
एंड आई थिंक अनुराग ने ऑलरेडी वो दिमाग में बिठा दिया था कि boss, and he said this to me, Vikram Chandra said this to me कि you have arrived.
हाँ। hmm. हाँ। हम्म।
अभी अराइव क्या होता है यार, हम तो अराइव हो ही रहे जब से आए, हम रोज ही अराइव हो रहे हैं, हम रोज ही टेक ऑफ कर रहे हैं यार, ये तो हमारा रोज का है, मगर ये अराइव क्या होता है?
हाँ। हाँ, हम तो रोज ही फ्लाइट ले, हाँ, रोज ही रहे। <laughs> हाँ।
<clears throat> तो उन्होंने कहा कि sixth of July six P M the world will know you.
हाँ। Sixth of July, 6 P M, okay, wow.
And I was like, this doesn't make sense.
Hmm.
ये वो कहता है ना, नो वी मेक योर डेस, मैं कभी इसमें मैंने विश्वास ही नहीं किया है।
हम्म। हाँ, हाँ। हम्म।
तो मैंने यार ये बोलने की बात है, but it did happen.
हम्म।
And four days later I was taking a flight to Maldives and मैं जा रही थी बस इस सबसे निकलने के लिए, और मैं चली जाती हूँ अपने सोलो हॉलीडेज पे, मैं कई साल से कर रही हूँ।
hmm. hmm. हम्म। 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 ओके।
<clears throat> So I was on my way for a purely diving trip, जहाँ पे मैं शांति से अपने आप अपने साथ टाइम बिता सकती हूँ।
हम्म। हम्म। करेक्ट।
रोहित खिलनानी का फ़ोन आया जो अ, तब एनडीटीवी में थे, and he was you know interviewing me.
हाँ। ji, ji, ji.
तो उन्होंने जस्ट फ़ोन किया हाय बोलने के लिए, and he said, do you know that the most searched question on Google right now is, is Kubbra transgender?
हम्म।
And that's when it hit me, and I went and looked up my name. <laughs> उसके बाद I regularly Google myself, but that was the first time I googled myself, because तब तक ज़रूरत नहीं पड़ी, यू नो, कि कौन क्या आपके बारे में बात कर रहा है, बिकॉज कोई नहीं बात कर रहा था।
<laughs> हाँ। या, हम्म। हाँ। हम्म।
अब ऐसा वक्त है कि लोग बात कर रहे हैं, मुझे देखना क्या पूछ रहे हैं।
हाँ। हाँ।
And that was the first searched question. आज भी you put Kubbra Sait and you will see, is she transgender? Really, it is still one of the most searched questions.
Wow. यार बट ये देखो, ये एक कॉम्प्लीमेंट भी है कि इतनी, इतनी पावर पैक्ड परफॉर्मेंस थी कि लोगों को एक्चुअली लगा, बट कहीं लगा कि यार ये बैकफायर कर रही है मेरी परफॉर्मेंस, ऐसा कभी फील हुआ?
Yes. नहीं, मुझे तो पर्सनली नहीं लगा, बिकॉज उस रोल को, उस कैरेक्टर को इतनी मोहब्बत से लिखा गया था।
नहीं ना? हम्म। हाँ, हाँ।
अ, मुझे याद है जब मुझे ये पार्ट मिला, वो लंबे फ़ोन कॉल के बाद मैं गई अगले दिन बुक स्टोर में, मैंने Sacred Games की किताब खरीदी, मैंने ग्लॉसरी खोली, वहाँ पे कैरेक्टर्स के इंडेक्स था।
हाँ। हम्म। हम्म। हाँ।
मैंने देखा Kuckoo है ही नहीं, तो मैंने अनुराग कश्यप को फ़ोन किया, उन्होंने कहा किताब फेंक दे, तू है नहीं मगर तू है, ये याद रखना।
हाँ। हाँ। हम्म। हाँ।
And I was like okay.
तो तुमने किताब में इंडेक्स नहीं था, तुमने वो इंडेक्स लोगों के दिमाग में बना दिया, जिसमें एक चैप्टर Kuckoo जो है वो एकदम बोल्ड में अलग से था।
तो मैंने it was very interesting, या it was, and it was a character that was specially written because किताब में शायद एक दो पेज में आता है ये character, and it's a very far flung character, but it was a very interesting character.
या, या। हम्म। हम्म। या।
एंड जो लोग कश्यप साहब को जानते हैं वो जानते हैं कि वो कुछ हटके काम करते हैं, तो उन्होंने कुछ ऐसा लिख दिया, मगर जिस मोहब्बत से ये कैरेक्टर लिखा गया था और जिस तरीके से मुझे सपोर्ट मिला नवाजुद्दीन सिद्दीकी का एज माई को एक्टर, जो मैं कहती थी वो सुनते थे।
हाँ। हाँ। हम्म। हम्म। हाँ। या हम्म how nice
And as an actor, when you are receiving that kind of involvement, even even now, like it would be so difficult कि मैं ये पॉडकास्ट कर रही हूँ और आप अपने पेपर में देख रहे हो या कहीं और आप, वो पता लग जाता है, वो मज़ा नहीं आता।
yeah no it's very important very important hmm हम्म वो नहीं फिर मज़ा नहीं आता वो वो नहीं मज़ा आता यार वो हाँ।
फिर मैं भी कर रही हूँ यार, आप भी कर रहे हो यार, चलो यार ख़त्म करते हैं, कॉफ़ी ख़त्म करते हैं, घर चलते हैं।
<laughs> हाँ ऑब्वियसली हाँ या
तो वो जब इन्वॉल्वमेंट होता है ना, it's an exchange of energy, और उस एनर्जी के एक्सचेंज में वो कैरेक्टर उभर के आ गया। I don't think I could have done anything without the whole team coming together, and I am very grateful कि लोग मुझे इतना प्यार और इतनी मोहब्बत के साथ आज भी मिलते हैं।
hmm hmm हम्म या
और बीच में मुझे ऐसा भी लगता था कि यार चलो हो गया ना कुक्कू, यार चलो आगे बढ़ते हैं, बहुत थक गई हूँ यार, इतने सारे किरदार हैं, और करते हैं और बातें करते हैं, और बट पता नहीं शायद ये मेरी किस्मत थी, ये मेरा नसीब था, और it is what it is.
हाँ आगे बढ़ते हैं। हाँ कई बार होता है यार। हाँ हाँ और करेंगे। हम्म। नहीं बट ठीक है I think I think I think हाँ। नहीं है और मुझे याद है मेरे फादर ने जब सेक्रेड गेम देखा था तो he walked out to he said और यार वो वो वही KUBBRA है जो अपने घर आती है। मैंने कहा हाँ जी कु, Kuckoo वो बनी है? मैंने कहा हाँ जी पापा कह रहे दो मिनट शांत हो गए बड़ा बोल्ड रोल है पर बहुत अच्छा रोल किया उस लड़की ने। I was so happy I said वाह क्या बात है you know so really really and papa was very impressed कहते हैं यार बड़ा बोल्ड रोल है but the way she is done it I think it's beautiful I think यही हमारे आर्ट की ब्यूटी अगर दिल से करो ना यार तो छाप लगी जाती है है ना?
Thank you uncle, thank है ना। इट्स सो इंटरेस्टिंग बिकॉज़ मुझे लगा कि जनरेशन्स में बहुत सारे डिवाइड होंगे, because हम लोग कह सकते हैं कि नहीं हम बड़े ओपन हैं यार, हम एक्सेप्ट कर रहे हैं यार।
हम्म। हाँ बिल्कुल। यार मेरे मेरे को भी लगा था मैंने कहा हाँ नहीं मुझे भी लगा था मेरे फादर शायद नहीं समझेंगे बट the way या या हाँ।
मुझे भी लगा कि मेरी माँ नहीं समझ पाएंगी, and my mum watched it on her phone in her room, and my brother watched it on the TV in the living room, and when it was done they both came out, and I think पहली बार मेरी माँ ने फेसबुक पे लिखा I am proud of you, and my mum doesn't write proud.
वाह हम्म। How nice hmm.
My mum feels like pride is not like a commonly, like it's not a throwaway word.
How nice hmm. हाँ।
तो मेरी माँ हमेशा कहती है I am very blessed.
हाँ।
पहली दफ़ा मेरी माँ ने मेरे काम के लिए प्राउड शब्द यूज़ किया, तो मेरे लिए बहुत
क्या बात है यार ये होती है बात मजा आता है। वैसे यही मम्मी जो है अगर इनकी मैं बात करूं भैया KUBBRA जो हैं ये एक बड़ी कंजर्वेटिव फैमिली से आती हैं मुस्लिम फैमिली से आती हैं Bangalore में पली बड़ी हैं।
जी
यार जब हम एक थोड़ी कंजर्वेटिव फैमिली में होते हैं तो थोड़ा डिफिकल्ट हो जाता है घर में बोलना बॉलीवुड मैं एक्टिंग करना चाहती हूँ you know अलग जाना है मुंबई जाना है मेरा सपना है।
बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाता है साहब, <laughs>
सो डिफिकल्ट था निकलना वहां से हाँ?
बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट था। तो मैंने मैं निकली नहीं, मैं एस्केप कर गई।
हाँ। <laughs> अच्छा।
हमने प्लॉट किया, प्लान किया और हम निकल गए।
वाओ ओके हाँ।
And I think it is one of the greatest decisions of my life, to be honest.
या हम्म।
Uh, because मैंने सुना था यार हमारे ख़ानदान में ना कोई थे ऊटी शहर में रहते थे नाम भी याद नहीं है तो अभी मतलब for the sake of it मैं कह देती हूँ नाम शोएब हो सकता है कोई और नाम भी हो सकता है।
हाँ। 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 ओके हाँ। फॉर एग्जांपल या
Do you know he had come to Bombay to try his luck and क्या हुआ उसके साथ?
हाँ।
फेल हो गया बंदा।
हाँ यार ये है।
तो आदमी अगर फेल हो सकता है तो तुम्हारी क्या औकात है?
तो
तुम तो औरत हो तुम मतलब तुम तो लड़की हो और लड़कियों का फायदा उठा जा उठाया जाता है तुम नहीं जा सकती।
हम्म। हम्म हम्म।
और मुझे याद है जब मुझे मुंबई शहर आना था तो हम बैठे थे एक मॉल के आगे और तब मैं मिली थी एक ऐसी लड़की से जो अपना लक ट्राई करने के लिए बॉम्बे आई थी वो भी होस्ट करती थी तब।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो she met my mum and she said मैंने ट्राई किया मेरा तो एक्सपीरियंस अच्छा नहीं था और मुझे बहुत अनकंफर्टेबल फील किया तो अगर अगर मेरी बेटी होगी तो मैं तो नहीं भेजूंगी।
हम्म। हम्म।
आपने मेरी माँ से कह दिया।
खत्म बात गेम ओवर हो चुकी है।
ख़त्म बात यार वहीं पे दी एंड डेड एंड।
हम्म।
तो मम्मा ने कहा मैं तुम्हें दुबई भेजती हूँ।
हम्म।
तो मैंने कहा ठीक है छुटकारा कहाँ से मिल रहा है बॉस?
हाँ, चलो दुबई तो पहुंचूं वहां से दो घंटे में मुंबई आ जाओगे।
<laughs> दुबई तो पहुंचो। It's so interesting because जब मैं दुबई गई थी I settled on Dubai very comfortably because मैंने कहा अगर मुंबई जाना है ट्रेन लेके पहुंच जाएंगे एक दिन में।
या हम्म। हाँ।
अगर दुबई आना एटलीस्ट एक हफ्ता मिलेगा मैं तो अपना कांड संभाल लूंगी।
तो क्या? <laughs> Okay how cool.
तो that was my logic. But yeah when I went to Dubai it was starting from zero.
हाँ।
Zero से स्टार्ट किया फिर माइक्रोसॉफ्ट तक पहुंचे फिर मुझे रियलाइज़ हुआ कि यार ये तो मेरा सपना नहीं है किसी और का सपना है तो मुझे किसी और का सपना नहीं जीना।
यस। हम्म क्या बात है ना यार। क्या बात है।
तो फिर मैंने माँ को फ़ोन किया मैंने कहा माँ I think मुझे वापस आना है मगर मैं Bangalore नहीं आ रही हूँ।
हम्म। अच्छा।
ऐसे नहीं बोलते ये घर है कौन बोलता है वापस घर नहीं आएंगे। नहीं नहीं मैं कहीं और जाके अपना घर बसा लूँगी मुझे मुंबई जाना है।
हाँ। हाँ।
तो उन्होंने कहा कि तो कैसे करना है? मैंने कहा देखो यहाँ तो यहाँ यहाँ तो मैंने ज़ीरो से स्टार्ट किया था तो वहाँ पे भी जाके ज़ीरो से स्टार्ट कर लेंगे।
हाँ हाँ। हम्म।
हमको रीस्टार्ट करना आता है।
हम्म।
हमने एक बार एक बार अगर कॉन्फिडेंस आ जाता है ना कि you can do it then you can do it again and again and again.
hmm. Hmm.
So I think that was my experience. And I'm not afraid to restart. And I think that's the beauty of doing what you do, I suppose.
क्या बात है एब्सोल्युटली यार ये कॉन्फिडेंस लाइफ में बहुत ज़रूरी है।
मगर एक बार करना ज़रूरी है you know जैसे कि मुझे बहुत डर लगता था बिरयानी बनाने में।
हम्म। <laughs> अच्छा ओके ओके।
सच्ची मुझे बहुत डर लगता था। मुझे लगता था कि मैं जब बिरयानी बनाती हूँ ना और मम्मा जब बिरयानी बनाती हैं बहुत अलग होता है।
हम्म। हाँ। हम्म।
जब मैं बिरयानी बनाती हूँ it looks like dog food because सारे चावल you know टूट जाते हैं मैश हो जाता है।
<laughs> अच्छा एकदम आप मैं एकदम चिपक जाते हैं।
Exactly exactly.
हाँ।
तो मुझे डर लगने लगा कि मैं तो कभी बिरयानी नहीं बना पाऊंगी।
हम्म हम्म।
अब जो मैं बिरयानी बनाती हूँ साहब It takes you only one moment to realize कि आप बना सकते हो, आप कर सकते हो, और एक बार कर सकते हो ना तो आप बार बार कर सकते हो।
हम्म। हम्म। क्या बात है यार।
इतनी, मतलब ये मैं अपनी लाइफ से कह सकती हूँ, मुझे नहीं पता दूसरों के बारे में।
ये मैं मैं नहीं मानता कि अच्छी बिरयानी बनाती बिकॉज़ इसने आज तक मुझे खिलाई नहीं है तो भाई मैं क्यों मानूं भाई? ये तो सही बात है ना।
नहीं, मैं बुलाने वाली हूँ। आप तो एक बार गोपाल दत्त मिले, उन्होंने कहा कि यार कुबरा तुम्हारे घर में बड़ी पार्टियां होती हैं, मैंने सुना है यार।
हाँ। हाँ।
नहीं नहीं नहीं, कुबरा बहुत अच्छी पार्टियां करती हैं, हाँ, बिरयानी पार्टियां।
हाँ।
मुझे नहीं पता, मुझे मुझे बुलाया नहीं है।
<laughs> अच्छा।
तो मैंने कहा आपको भी नहीं बुलाया।
हम्म।
तो अब नई वाली पार्टी बनने वाली है।
हम्म। तो उनको तुम्हारी इस बात हम्म।
I promise it's gonna happen in 2023, this is my promise.
हम्म।
और जब हम ये बिरयानी पार्टी करेंगे, you and Samyukta are most invited, please आइएगा।
हम्म। देखा? देखा वरना इसकी बात कुबरा मान लेता मैं।
या नहीं नहीं, प्रॉमिस।
लेकिन आज मैं इस बात को बुरा नहीं मानूँगा। <laughs> तो अब मैं आपको बताऊँ ये नाम को मैंने ऐसे क्यों किया वो जान के किया है क्योंकि अभी मैं जिस बारे में बात करने जा रहा हूँ वो है ये।
<laughs>
ये मेरी दोस्त की बुक ओपन बुक। यार क्या बात है आ, अपनी कहानी है अपनी जर्नी है और मुझे सबसे मज़ा आया था अभी हम एयरपोर्ट पे थे हम लोग बातें कर रहे थे और एक छोटी सी लड़की आई चल के I I need your autograph और वो बुक लेके आई थी। सर यार ये वाला ऑटोग्राफ ना अलग ही होता। हमने बहुत ऑटोग्राफ साइन किया लाइफ में बट अपनी बुक पे ऑटोग्राफ करके देना कुबरा क्या मजा I I saw that I saw that happiness on your face एक वो होता ना आह मजा आ गया यार वो वाली फीलिंग थी।
या ये बहुत अलग फीलिंग। या
बट ये बुक जो है इसमें बहुत सी चीज़ें लिखी हैं और जो मुझे इसमें पढ़ के मज़ा आया था तुम्हारे नाम के ऊपर काफ़ी मजाक उड़ता था।
हाँ,
तो मैं बहुत बुल यार Kubbra it's such a beautiful name.
It is. या
हाँ तो मतलब इसमें क्या क्या मजाक उड़ा रहे थे?
<clears throat> आई मीन बच्चे तो बच्चे हैं, मगर टीचर्स भी काफ़ी यू नो ठीक थे।
बच्चे तो बच्चे हैं। हाँ।
तो मैं बचपन में स्कूल में बहुत बुली हुआ करती थी।
हाँ।
And interestingly I think somehow for me it was by the teacher. So I think from the fourth grade
Hmm by the teacher. Hmm.
मैं बहुत शरारती, हैप्पी, खुश मिजाज की। हम यूजुअली बच्चे ना इसी मिजाज के होते हैं, यू नो, हम हम मज़े करते हैं जब तक आप, हम अपनी बबल में होते हैं, जब तक कोई आके पिन नहीं लगा देता।
हम्म। हम्म। हाँ। करेक्ट।
और जब वो बबल टूटता है ना, वो जो प्रोटेक्शन है हमारी, वो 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 सब चली जाती है और और हम ऑल ऑफ अ सडन अकेले महसूस करने लगते हैं। और अगर आपके पास वो स्ट्रेंथ नहीं है ना उस अकेलेपन से लड़ने की, तो फिर समझ नहीं आता आप कहाँ जाएं।
हम्म। हम्म।
<clears throat> सो आई गेस जब I think it was the easiest to kind of beat me down because नाम कुबरा बहुत ही अलग सा नाम था।
hmm. हम्म हम्म। हम्म।
uh, मैं आज तक सिर्फ एक और कुबरा से मिल चुकी हूँ। मैंने I have never met another, या
मेरी मेरी भी कोई I only have one Kubbra in my phone, वरना जनरली बहुत से नाम होते हैं ना तो लिखना पड़ता है कुबरा एक्टर, कुबरा, है ना, आगे नाम लिखना पड़ता है बिकॉज इतने सारे होते हैं।
या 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 जी, जी एक या मगर कुबरा का बना कोबरा, कुपड़ा, अ, फिर जब कॉलेज जाने लगे तो फिर बना, और and it was like backfiring because cobra के साथ आंखें हरी थी तो ये सांप है, ये डस लेगी, अ, हरी आंखों वालों से की क्या का विश्वास नहीं कर सकते, ये आपको डस लेगी, um, she is not a good friend, इसको अलग रखो, you know don't hang out with her, वैसे भी तो ये अकेली बैठती है, इसको पीछे बिठाओ क्लास के।
सो तुम्हारा मैंने कुबरा ही लिखा हुआ है because is only one Kubbra. या हाँ। हाँ। हम्म। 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 हम्म।
तो there was a sense of isolation. और फोर्थ स्टैंडर्ड में जब ये होता है ना तो you just don't know where to go with it.
हम्म। यार actually you know but right now I really want to put a point across to all the parents and जो भी बच्चे देख रहे हैं, यू नो हमें लगता है किसी को बुली करना बड़ा मज़ा आता है, बट जो बुली हो रहा होता है trust me it can go to another level. हम लोग सोच भी नहीं सकते ये कितना डिफिकल्ट हो सकता है।
जी
प्लीज़ मेरी रिक्वेस्ट है पेरेंट्स से भी, नो फ्रॉम योर चिल्ड्रन अगर वो बुली हो रहे हैं तो address it.
जी, Listen to your children, because बच्चे अपने माँ बाप से बोलते हैं, मगर माँ बाप अपने बच्चों की शायद सुन नहीं पाते हैं।
या बहुत ज़रूरी है यार। हम्म, या हाँ, कई बार कहते हैं कोई बात नहीं ना, हो जाएगा,
कोई बात नहीं ना, बी स्ट्रांग बेटा, नहीं बॉस, डोंट स्ट्रांग है।
कोई बात नहीं, बात है।
And it's not about being strong, it's about being you, it's about being comfortable with who you are.
Yeah. Yeah.
आज मैं अपने नाम को ना एक गर्व के साथ, I, I wear my name with a lot of pride, and I understand the meaning behind my name, and it means so much.
Hmm. Yeah, absolutely. You should.
It feels like I was destined for this name.
Hmm. What, what's the meaning of Kubbra?
So now, see, this is the problem. If I tell you this, you will laugh.
No, I will not laugh.
You will laugh.
अच्छा कोई बात नहीं, हंस लूंगा थोड़ी देर, बताओ। अच्छा बता।
So the actual, actual meaning is the big one.
Okay, but you know honestly मुझे हंसी नहीं है।
<laughs> Really?
I'll tell you, I'll tell you why.
Because people would always make fun of big one, cuckoo.
नहीं, <laughs> अब तो ये बोल रही है तो मैं वहां जा रहा हूँ, बट आई थिंक ये बड़ा ब्यूटीफुल नेम है बिकॉज बिग वन वही होता है जो लाइफ में कुछ बिग करने आया होता है।
<laughs>
ओके, है ना?
अभी मैं ग्रेट वन बोल के चलती हूँ यार।
हाँ, द ग्रेट वन, ग्रेट वन भी बोल सकते हैं।
<laughs> It's easier.
It's easier to understand, but I think yeah it has a nice meaning.
Yeah. It does.
तो, तो ये प्रॉब्लम तो तुमने कब तक कॉलेज तक ये प्रॉब्लम फेस करी नाम?
अरे कॉलेज में गए तो नो ब्रा, वंडर ब्रा सब बन गए यार। मतलब ये नाम का चलता गया है सिलसिला।
ये भी है। हाँ।
फिर मैं दुबई में थी तो then it was Kubbus, because that bread is called kubbus.
कु- <laughs> कुबुस, अच्छा।
So I have just been like possible name, मगर जब तक मैंने अपने अपने आप को और अपने नाम को अपनाया नहीं ना, तब तक my name was my biggest enemy.
हाँ। हम्म। हम्म।
But the minute you accept who you are and you own who you are, तब आपको कोई हिला ही नहीं सकता साहब।
या या
You become so strong ना, आपका फाउंडेशन इतना स्ट्रांग बन जाता है, इतना मजबूत बन जाता है कि कोई आपको हिला ही नहीं सकता।
बिल्कुल। हम्म। या
अब आओ आके मेरे नाम के बारे में, अब जब लोग नाम का मजाक उड़ाते हैं ना, मैं कहती हूँ come up with something new यार, ये बहुत पुराना है, मैं I've been walking this earth for 39 years, मैं सब सुन चुकी हूँ, come up with something new.
हम्म। या रियली? या हाँ। अब वो नया कर नहीं पाएंगे ना, बिकॉज सोच उतनी है, कहाँ से लाओगे वो सोच बच्चे।
आपको लगता है कि आप बहुत फनी बन रहे हो, मगर
हाँ। नहीं यार, बट हाँ, ये मैं बार बार कहता हूँ, having a good sense of humour is amazing in life. आपको बहुत चीज़ों में सेल थ्रू करवा देता है, बट आपका ह्यूमर किसी को हर्ट करे वो ह्यूमर नहीं है। So just just get that point straight, है ना?
नहीं। I hear you, या
आप, क्योंकि ह्यूमर का मतलब है आप किसी के साथ फन कर रहे हो, मज़ा कर रहे हो, एंजॉय कर रहे हो, और आपके मजाक उड़ाने में भी लेट्स से किसी को हंसी आ रही है कि आ that was a good joke, you know that is a good joke, but आप मजाक कर रहे हो और आपकी चेले चमाटे हंस रहे हैं और बाकी को बुरा लग रहा है, that's not a joke.
या आप जब किसी के ऊपर मजाक करते हो ना, if it's a if it's a joke that you all can enjoy, but it's not about we will laugh and we will watch you just sulk.
या या या
वो आइसोलेशन में जोक नहीं होता।
हाँ, करेक्ट करेक्ट करेक्ट। तो ये
हमको सब, हम सबको मजा आना चाहिए, हम साथ में हंसे तो वो जोक होता है।
हम्म हम्म या
अगर हम हंस रहे हैं और आप दुखी बैठे हो, वो जोक नहीं होता।
वो जोक नहीं है यार, वही ये चीज़ें आई थिंक सब लोग समझे तो बहुत ज़रूरी है। लेकिन इस बुक में और बहुत चीज़ें हैं जो मुझे बड़ी बाद में पता चली थी। पहली बात तो अ, कुबरा जो है, इनकी मम्मी ने इनको सिंगल हैंडेडली ब्रिंग अप किया है।
जी।
एंड यू नो कुबरा हैं, उनकी मम्मी हैं, उनके भाई हैं। और uh, मैंने ये बुक पढ़ी और कई चीज़ें मैं पढ़ के दो मिनट के लिए मेरे रोंगटे खड़े हुए थे और वो मैं अभी पढ़ना चाहता हूँ यहाँ पे। सो यहाँ पे लिखा है, <clears throat> इनके एक अंकल हैं अ, जो इनकी मम्मी को थोड़ी हेल्प करते थे because financially she wasn't strong enough, तो थोड़ी मदद की थी। और यहाँ पे लिखा है, when mama sighed at the reprieve that cash provided, I sighed too. Then just then a hand slid to the back seat of the car where I was sitting and slid up my dress. X, who was no longer my uncle, smiled as he rubbed my thigh.
I was 17 years old.
17.
मुझे पता भी नहीं था कि अब्यूज़ नाम का शब्द होता है।
Hmm.
ये, ये जो आज हम इंटरनेट और इंस्टाग्राम में इतना सब कुछ सीखते हैं ना, तो हमने कई नई नई चीज़ें सीखी हैं।
Hmm. Hmm.
अच्छा है, सीखना चाहिए, आपको अवेयरनेस होनी चाहिए।
Hmm. Hmm. Hmm.
तब मेरे पास नहीं थी।
You didn't know.
I didn't even know it was abuse because it was also my escape.
Hmm. Hmm.
मुझे एंड वो कहते हैं ना, जो सबसे आपके नज़दीक होते हैं वही आपका सबसे ज़्यादा फ़ायदा उठाते हैं। ये भी आइडिया नहीं था। और जब इतने करीब होता है ना कोई, तो दिखाई नहीं देता, वो शैडो शैडो में अपना काम करके निकल जाता है।
हम्म।
एंड मुझे अपने आप के बारे में कुछ पता नहीं था।
हम्म।
आई, आई थिंक मुझे आइडिया हुआ कि ये मेरे साथ जो हुआ था वो गलत हुआ था और होना नहीं चाहिए था टू बिगिन विथ,
हम्म। हम्म।
बिकॉज मुझे तो आइडिया नहीं था ना। तो ये बोल रहा था कि you come, I love you, ये वो वगैरह वगैरह। इमेजिन अगर मेरी ज़िंदगी की शुरुआत जो रिलेशनशिप होती है, एक तरफा आपने देखा है कि आपकी टूटी हुई फैमिली है और दूसरी तरफ आप देख रहे हो कि कोई आपको झूठी तसल्ली दे रहा है, तो आप झूठी तसल्ली की तरफ इत-, ऐसे जाते हो ना, जैसे the moth to the light, moth to the fire, जो, and I think I was that person.
हम्म। Correct.
तो I am not trying to say what this person did is forgivable, but if you don't forgive yourself और आप उनको फॉरगिव नहीं कर पाओगे तो आप अब कभी लाइफ में आगे बढ़ ही नहीं पाओगे।
Move on नहीं कर पाओगे।
ये मेरी कहानी का चैप्टर था और हो चुका है।
हम्म।
और शायद जब मैंने इसको किताब में लिखा, जो फ्रीडम मिली मुझे और जो एक वो जो बैगेज जो मैं लेके घूम रही थी ना, वो मैंने उतार दी।
हम्म।
मैंने कहा ये मेरा है ही नहीं अब, बस।
बट यार मैं ऑनेस्टली मैं इसमें uh, कई और पार्ट्स हैं। Just just wanted to read out to all the people out here and यहाँ पे आपने लिखा है he took you to a hotel.
Hmm.
I remember him putting his hand under my chin and lifting it up, looking at my swollen eyes.
hmm.
He stroked my face and murmured about how tired I looked. I felt dead and exhaustion.
Hmm.
Then he kissed my lips.
Hmm.
I was shocked and confused, but couldn't utter a word. This was not supposed to happen, but it was happening. I should have screamed, but I could not. I should have run for help, but I was shell shocked. The kiss grew. He held me until I couldn't move anymore. It was a big deal. I was losing my virginity, but it was also my shameful act.
I didn't know it's gonna affect me. <laughs> I thought I was over it. <laughs> Yeah, I write well, huh?
You do, but um, uh, you move on well also because it's it's not easy.
<laughs> I do.
It's very difficult. ये uh, <clears throat> मैं सिर्फ पढ़ रहा हूँ तो मेरे रोंगटे खड़े हो रहे हैं और आप पे बीती है। Would have been very difficult. You
नहीं, you know what? जब हाल ही में मीटू मूवमेंट हुआ था ना, बहुत सारे लोग ट्विटर पे अपना आंदोलन लेके पहुंचे थे, मगर इसने बताया क्यों नहीं?
hmm hmm
मैं कह रही हूँ बिकॉज आप बीती है।
hmm
99% ऑफ द टाइम आपको पता नहीं आपके साथ आप क्यों नहीं चिल्ला पा रहे हो, आप क्यों कुछ बोल नहीं पा रहे हो।
hmm
वो कहते हैं ना नो इज़ नो, नो का न नहीं निकलता मुंह से, इतना सिंपल सा शब्द है, नहीं निकलता, बिकॉज वो आदमी आपको कन्विंस करता है कि ये जो हो रहा है वो होना चाहिए और जो हो रहा है वो सही हो रहा है।
Hmm. Hmm.
एंड इतना शोर, it's like a eight D sound effect inside your head. इतनी सारी बातें चल रही है, माँ क्या सोचेगी, बाप क्या सोचेगा, दु-, दुनिया क्या सोचेगी, ये क्या हो रहा है। एंड मैंने इस किताब में आगे भी लिखा है कि ये मेरा सबसे गहरा सीक्रेट था, और ऐसा वाला सीक्रेट नहीं जो आपकी फ्रेंड्स के साथ आप हंस के शेयर करो।
Hmm.
It was not that regular boy syndrome.
Yeah.
ये बहुत गलत बात मैंने की थी, मगर मेरे साथ हो रही थी ये बात, और ये बहुत साल तक हो रही थी बात।
And you couldn't do much. For how many years, if I may ask?
I think about two and a half years, and in those two and a half years, he went on to have another child. So no, it was wrong.
Hmm.
मगर ये सब जब आप इतनी नज़दीक होते हो ना, जब आग जल रही हो और आप आग के इतने नज़दीक होते हो ना, आपको आइडिया भी नहीं आप जल रहे हो।
Hmm. नहीं, नहीं पता चलता। हम्म.
तो मेरे साथ ये हो रहा था। एंड ये मेरी सैड स्टोरी नहीं है कि ओ बहुत सैड है यार, इतना सैड हो गया उसके बाद।
नहीं, सैड नहीं है। Um, no, but, uh, you've never, uh, uh, said it for sympathy.
<sighs> Hmm?
It's, it's not that, but it's, it's good to share because, uh, maybe a lot of girls might be going through something like that.
Yeah. And that's what happened.
Yes, there might be girls who are not able to open up. Maybe after reading this, after you sharing it, they might just say, yeah, it's wrong. Maybe we should end it.
Yeah.
Maybe they are able to come out, you know?
Hmm.
So वो बहुत ज़रूरी. But how did you come out of it? When did you think that this needs to end?
Oh, it's such a great story. Wow. तो क्या हुआ, मैं दुबई चली गई, राइट?
Hmm.
बिकॉज मुझे एस्केप करना था। मैंने कहा था ना एस्केप करना, this was also one of the reasons of escape.
Hmm. Hmm.
Because सारे जो हमारे नेबर्स थे, लोग थे, वो सब ये जो शख्स हैं इनको मेरे भाई का दर्जा देते थे। और भाई, भाई साहब क्या काम कर रहे थे अंदर, तो मतलब कुछ और ही चल रहा था।
Hmm.
And it's really hard because आप एक दोगली ज़िंदगी जी रहे हो अपने साथ, अपनी फैमिली के साथ, आप बोल नहीं पा रहे हो कुछ क्योंकि वो आपकी माँ की और अपनी माँ की बिजनेस की मदद भी कर रहा है बंदा।
Hmm. Yeah. Yeah. Hmm.
तो ये सब चल रहा था इसके बीच में, तो मैं कुछ बोल नहीं पाई। तो मेरे लिए निकलना बहुत ज़रूरी था। उस एनर्जी से, उस जगह से, उस फेमिलियरिटी से मुझे निकलना था। तो जब मैं निकली, मैं दुबई गई, तो मेरा पहला काम जो था, जो मुझे मिला, वो एक मॉल में एक कुकी शॉप थी। कुकी शॉप में मैं बाहर खड़े होके वो प्रमोटर्स का काम कर रही थी और मुझे बोला गया था मैं मार्केटिंग मैनेजर हूँ।
Hmm. Hmm. Hmm.
बड़ा मतलब वाओ, अमेजिंग,
मतलब जा, जा, जाते वो बिस्किट होते बिस्किट खिला रहे होते हैं और वो सब कुछ।
एग्जैक्टली, एग्जैक्टली।
हाँ, हाँ, गॉट इट.
तो मैं ऐसे like try please try my chocolate chip cookies, ऐसे ऐसे कहते थे।
हाँ, ये दिस वेरी गुड.
हाँ, तो ऐसे डब्बा खोला, आदमी खड़ा था सामने, वो फ्लाइट लेके आया था वहाँ पे,
हाँ. हम्म. What are you saying?
या एंड वो मेरे सामने खड़ा था and he looked at me and he said no no Kubrati, you don't belong here, तू वापस चल मेरे साथ, मैं तुझे हाथ नहीं लगाऊंगा।
Hmm.
और शायद अगर मैंने उस एक मोमेंट में उस शख्स की बात मान ली होती ना, वो मेरी लाइफ की सबसे बड़ी गलती होती। That I would not have been able to forgive myself for, because उस मोमेंट में क्या हुआ, मैंने अपने आप को देखा, मैंने जिस सिचुएशन में थी ना, मैंने उस सिचुएशन को देखा, मैंने इस आदमी की शक्ल को देखी और मैंने कहा that's right, I don't belong here, but I don't belong with you either, I don't belong there, I belong in a whole different reality.
Hmm. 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 Hmm.
और मैं उस रियलिटी को अपनाऊंगी और मैं उस रियलिटी को हासिल करके रहूंगी। That is when I left that job and actually started looking for another job. मैंने कहा यार मैं एजुकेटेड हूँ, मैं एक अच्छे ख़ानदान से आती हूँ और ये जो मेरे साथ हो चुका है ना, this doesn't define me.
Hmm. Hmm. Hmm.
And I think that is when I was able to leave and move forward. So some and and no, it was not about that sorry.
Hmm.
It was not about कि वाओ मैंने मैंने ये कर दिया है तो। आई रिमेंबर जो वो फोर्थ स्टैंडर्ड की टीचर थी ना, उसकी इतनी छाप पड़ चुकी थी that I must have been like maybe fifteen sixteen and I was sitting somewhere और उस लेडी का हाथ ऐसे आया था और वो जो मैंने देखा भी नहीं उनका चेहरा, मगर वो जब हाथ लगा था ना, मेरी रूह कांप उठी थी।
Hmm. Hmm.
It was the exact same feeling when I saw that man standing in front of me.
Hmm. Hmm.
And I said, that's not the fear I want to live with. And I think that's when I chose to move on. And, and I'm glad he left and I'm glad I stayed.
क्या बात है। Stayed and how man strong. क्या बात है यार। पहले तो इस पे बनता है भैया,
Yeah!
लाइफ में गिव अप नहीं करना है। बहुत चैलेंजिंग सिचुएशंस आएंगी, बट दैट डजेंट मीन कि आप पहली बात तो कोई गलत कदम उठाएं, जो बहुत से बच्चे उठाने पे मजबूर होते हैं, सोचते हैं। I think you need to come out of it. You have to be strong because you are the only one who can help yourself.
No truer words have been spoken.
कोई नहीं करेगा।
No truer words have been spoken. कोई नहीं मदद करने वाला यार। आप अकेले आओ, आप अकेले जा रहे हो, आपकी जिंदगी है, आपको ऐसे ही जीना है, आप आगे बढ़ो।
But you didn't, uh, your mother didn't get to know, and uh,
I, she told her, I told her many years after.
many years after.
और मैंने किताब में भी लिखा है,
Uh, it's sorry to ask, but is that uncle still around or you people have?
no chance. मैंने तो the reason I told you about that teachers also because जब मैं दुबई में थी और मैं वापस आई थी, किसी होटल के लॉबी में हम खड़े थे और मैंने इस शख्स के चेहरे को after that moment I saw it, <clears throat> जो किताब में है नहीं, मगर जो रूह कांपी थी ना, मैंने कहा नहीं, ये एनर्जी मेरे लिए कभी सही नहीं थी।
Yeah. Hmm. Hmm. हाँ.
You know, you try to convince yourself You know कि नहीं नहीं हो जाती है यार गलती लोगों से, मैं बहुत फॉरगिविंग इंसान हूँ, ज़रूरत नहीं है सब बॉस।
हम्म। हम्म हम्म हम्म।
आप अपने आप के लिए, आपको पता है आप कितना कर सकते हो, उसी दायरे में आप करो।
हम्म।
You know forgiveness भी ऐसी चीज़ होती है, ज़्यादा बनने की मत कोशिश करो, आप कोई मतलब तोप आदमी नहीं हो, इतना ही कर सकते हो।
हम्म। हम्म।
और अगर कर सकते हो फॉरगिव ना, पहले अपने आप को फॉरगिव करो।
दैट्स सो इम्पोर्टेंट ये बात है।
आप हमेशा सोचते हो no no I forgive you for what you did.
हम्म।
आप होते कौन हो यार किसी और को फॉरगिव करने वाला, क्योंकि आप नहीं होते, खुदा हो आपका मालिक है जो आपको फॉरगिव करता है।
हाँ, हम्म। हम्म
आप किसी को फॉरगिव नहीं करते। अगर आप कर सकते हो किसी को माफ़ तो अपने आप को करो, क्योंकि बहुत सारी जो डिसीशंस हैं हम जो लाइफ में लेते हैं ना, वो, वो हमको पता भी नहीं है कि हमने अप, अपनी तरफ गलती की है।
हाँ। यार यही क्या बात कही Kubbra and honestly I feel and I hope कि बहुत से लोग इस बात से इंस्पायर हो and thank you to come out with this, to write all this here, because it's not just your journey.
Forgive yourself, move on.
Uh, it's gonna inspire a lot of people. It's gonna inspire a lot of girls maybe who are facing something like that. And शायद वो कुछ गलत करने का सोच रही थी, but forgive yourself, you gotta move on. है ना?
Yeah, you just have to. And it's amazing, you know, जब आप एक कहानी लिखते हो अपनी हो, आपको लगता है कि ये तो सिर्फ मेरी कहानी है,
हाँ। हम्म। हम्म।
बट कोई भी कहानी इतनी ओरिजिनल नहीं है कि कोई और उस रास्ते से, उस जर्नी से गुजर नहीं चुका है।
हम्म। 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 हम्म करेक्ट।
आपके साथ हमेशा बहुत सारे लोग आएंगे, और अगर आप उनके लिए एक ज़रिया बनते हो ना कि यार this is the change that you can be,
हम्म। हम्म। हम्म।
तो बस आपका काम हो गया, आप निकल गए।
अमेजिंग।
That was probably the mission statement of your life. आप आगे बढ़ो और एग्जाम्पल सेट करो और अपनी लाइफ को जियो, बट जितना ऑथेंटिकली आप अपनी लाइफ को जी सकते हो ना, उतना ही ज़्यादा लोग आपसे रिलेट कर पाएंगे, क्योंकि ये आपकी ज़िंदगी है।
हम्म।
आप स्टीयरिंग व्हील पकड़े हुए हो, आप गाड़ी चला रहे हो, तुम own that shit dude, own it, because गलतियाँ तो इंसान से ही होती हैं, तो आगे तो आप ही को जाना है।
हम्म। हम्म। क्या बात है। हम्म। क्या बात है यार कुबरा, मज़ा आ गया बातें करके यार। And specially thank you so much time निकालने के लिए। जाने से पहले अगर सबको कुछ कहना है तो क्या कहना चाहोगे?
ये मुझे ये कहना है कि तो मैं जा ही नहीं रही हूँ, मैं इतनी मुश्किल से इतनी दूर आई हूँ यार, मौर्य हाउस, मैं नहीं जाने वाली हूँ,
जाएंगे <laughs> यार वाह, मतलब ये मेरे पहले गेस्ट जो कह रहे मैं जा ही नहीं रही हूँ।
मैं नहीं जा रही, मैं, मैं यहाँ बैठूंगी।
<laughs> अच्छा
मुझे एक सवाल पूछना है यार आपसे।
अच्छा, क्या क्या?
देखो हम, हम दोनों एंकर रह चुके हैं, राइट?
एब्सोल्युटली। हम्म।
तो हम हमेशा से अपने काम में बहुत अच्छे थे।
हाँ बिल्कुल।
ये, ये अगर हम हमारे काम में अच्छा नहीं है तो मतलब हम टिक नहीं पाएंगे।
ये हाँ मतलब वो नहीं, हाँ हाँ टिक साल।
हम बहुत टिके हुए लोग हैं, हम टिक चुके हैं, राइट?
हम्म।
है ना?
कितने सालों से हम लोग अभी तक टचवुड टिक साल, मतलब टिक हर साल, टिक साल।
टिक साल, टिक साल, है ना?
हम्म हाँ
मगर एक सवाल पूछना था, क्या कुछ ऐसा क्या चेंज आ गया, ऐसी क्या लॉन्जिविटी आ गई, ऐसा क्या मतलब आपके आपके जहन में आया कि आपको आपका नाम चेंज करना, क्योंकि मैंने अपना नाम चेंज किया K U B B R A और आपने क्या M A N I E S H.
हाँ हाँ। E S H हाँ।
Why did you do that and why is it important to you? And how has it like changed?
अच्छा ये मतलब मेरे साथ उल, उल्टा पॉडकास्ट उल्टा हो रहा है अभी तक मैं हो, हाँ हाँ अब हाँ।
नहीं, मुझे ये सवाल अपने लिए पूछना है बिकॉज मुझे समझ नहीं आया।
यार मेरे साथ तो क्या होता है, I'll be very honest, I was on a flight and मुझे संजय जुमानी जी मिले।
हाँ। जी।
एंड हाँ, संजय जुमानी जी साथ में ही फ्लाई कर रहे थे एंड हेलो हाई हुई, बात हुई और हम फ्लाइट से जब निकल रहे थे तो उन्होंने कहा कि आप आओ कभी, you know you can come to my place any time.
हाँ। हाँ।
तो मैंने कहा हाँ, मैंने कहा सर, तो एकदम से कहते हैं नहीं घबराओ नहीं, मैं इतना कुछ चेंज नहीं करवाऊंगा।
वाह।
मेरे हिसाब से व्हाट आई सी, आप नाम में एक ई लगा लो, तो इधर you make it M A N I S M A N I E S H और you make it M A N E E S H.
ऊ।
तो उन्होंने मुझे दो तीन ऑप्शन दिए, मैंने कहा मुझे M A N I E S H फिर भी ठीक लग रहा है बिकॉज वो आई चाहिए मुझे, मुझे लगता है कि वो एकदम से चेंज नहीं हो गया।
हाँ।
So that is how this happened. So this has happened because of Sanjay ji. And हाँ, I think after that touch wood things have been good.
तो how, how does it make a difference? Because my name was K U B R A and uh, जिनसे मैंने बात की थी वो मुझे जानते भी नहीं थे।
हाँ हाँ, ओके ओके, हाँ हाँ,
उनका नाम है गौतम आज़ाद, वो Bangalore में रहते, वो मुझसे मिले भी नहीं थे। उन्होंने कहा यार ये नाम बैठ नहीं रहा है, इस लड़की को ये नाम बैठ नहीं रहा है।
हम्म हम्म, हाँ
और तब लोग मुझे जानते भी नहीं थे, ये सेक्रेड गेम्स, सेक्रेड गेम्स सबके पहले की बात है।
हाँ हाँ
बट इट्स सो इंटरेस्टिंग, जैसे मैंने नाम बदला है, मुझे कुछ जो एनर्जीज अराउंड मी, बिकॉज मुझे बोला गया था ये जो आपका नाम होता है ना, ये आपकी आइडेंटिटी होती है।
हाँ, हम्म, हाँ, वेरी ट्रू,
दस हजार लोग होंगे मगर अगर किसी ने मनीष कहा तो सिर्फ आप ही घूमोगे।
हाँ हाँ हाँ,
अगर इतनी एनर्जी है और आप वो न्यूमरोलॉजिकली वो जो हर नंबर में एनर्जी होती है, अगर उस नंबर की एनर्जी,
हम्म, हाँ, ये को वो होता है। सो ऑनेस्टली मैं इतनी डेप्थ में पढ़ा नहीं था, मुझे uh, मुझे उन्होंने कहा तो मैंने कहा चलो मैं करके देखता हूँ, but I
is it because of faith? What is that? What is that moment? Because I did it because I was like मुझे नहीं पता, मेरा तो फेथ है।
हाँ हाँ, ऑनेस्टली मुझे नहीं पता था बट मुझे पता करना था।
तो आपको कैसा लगा?
So I wanted to travel that path, you know. मैंने कहा नहीं किया ना किसी ने, मेरे आसपास मेरे फैमिली में शायद किसी ने नहीं किया था। मैंने कहा मैं करके देखता हूँ क्या होगा, देखते हैं। And no, I am the youngest, I am the youngest.
Are you the el- no, you, you haven't, you're the youngest.
तो घर में सबसे ज़्यादा पंगे लेने वाला मैं ही हूँ, बाकी सारे नॉर्मल लाइफ जीते हैं।
हाँ, I am the eldest. घर में ज़्यादा सबसे ज़्यादा पंगे मैं ही लेती हूँ।
हाँ, तो बाकी सारे नॉर्मल लाइफ जीते हैं, मैं अकेला हूँ जो एकदम से उठ के जिसने एक दिन कहा था मैं मुंबई जा रहा हूँ। सो सडनली मैंने कहा ओके मुंबई जा रहा हूँ। तो उन्होंने कहा क्यों? मैंने कहा हीरो बनने। तो ये सडन कॉल था, इट वॉजंट प्लान्ड। तो मैं तीन दिन के अंदर मुंबई आ गया था अकेला। क्या करने मुझे नहीं पता, मैं किसी को नहीं जानता था। सिमिलरली जब ये नाम भी चेंज करने की बात हुई थी, ऐसे मैं नाम चेंज कर रहा हूँ।
हाँ।
तो that is how it happened. तो मैं एक तो manifestation as we spoke about मैं बहुत बिलीव करता हूँ, बिकॉज मुझे याद है मैंने I got to married to Sanyukta, तो हम लोग एक ऑडी कार का शोरूम क्रॉस करते थे।
ji.
I didn't have Audi that time, तो मैं ऐसे बोलता था, मेरे सान यहाँ गाड़ी लेने आएंगे, तब पैसे भी नहीं थे। एंड दैट डे हैपेंड कि हम उसी शोरूम पे गाड़ी लेने गए। सो मैं बहुत बिलीव करता हूँ इसमें, तो मैं बहुत अच्छी अच्छी बातें बोलता रहता हूँ। तो मुझे लगता है पॉजिटिविटी बहुत ज़रूरी है। और हाँ, मेरे को लगता है ई लगाने से कुछ फ़र्क तो पड़ा कि आ, है ना, बिल्कुल वो फ़र्क तो पड़ता है।
मुझे भी बी लगाने से फर्क तो पड़ा।
वो कैसे पड़ता है, क्या है वो four plus six plus one, वो वाला मुझे नहीं आता।
वैसे भी मेरी मैथ कितनी खराब है, आपने देख ही ली,
<laughs>
मुझे बोलने की जरूरत नहीं है।
तो तो इसीलिए ये नाम मैंने चेंज किया था।
And I have one last question.
या
आपने कहा था कि हम आर्टिस्ट लोग हैं और हमें कोई नहीं पूछता कि how are you, how are you.
हाँ, बिल्कुल, yes, हाँ, I am doing very good, but trust me Kubbra, मैं जब भी KUBBRA से मिलता हूँ, मैं बता रहा हूँ, मुझे बड़ा अच्छा लगता है। बिकॉज पहली बात, मुझे बहुत अच्छा लगता है जब लोग अच्छे से गले लगते हैं।
हम्म,
KUBBRA बहुत अच्छे से गले लगती है, बिकॉज हमारी इंडस्ट्री में, yes I am telling you, for me, anyone who knows me knows कि मैं बहुत अच्छे से गले लगता हूँ।
मैंने चैप्टर लिखा है। <laughs>
और मुझे लगता है अच्छे से गले लगना है तो लगो, वरना मत लगो यार। ये नकली हग्स मुझे नहीं समझ आते। तो uh, हाँ, गले लगो, मुंह मत लगो।
गले लगो, मुंह मत लगो। <laughs>
लेकिन आ, तो तो आ, अच्छा लगता है जब लोग पूछते हैं। और यही KUBBRA ने आते ही मुझे पूछा था कि ये थॉट कैसे आया था about the podcast.
Hmm,
So I remember I share it with you all also कि मैं घर गया था, मम्मी ने बुलाया था, कुछ कजन्स थे, they wanted to meet me, तो वो सब आए एंड पंद्रह पंद्रह बीस बीस साल बाद मिल रहे थे, but they all met, they clicked selfie and they left.
हम्म।
दस मिनट बैठे, चाय वाय पिए, चले गए। तो मुझे उस टाइम बड़ा अजीब सा लगा। तो मैंने मम्मी को बोला, मैंने कहा, मम्मी ने कहा ठीक लगा, मैंने कहा ठीक है। मैंने कहा पर मम्मी हम एज एन आर्टिस्ट एक डीपी बन के रह जाते हैं। तो कहते क्या मतलब? मैंने कहा आप सबके व्हाट्सएप चेक करो, सबकी डीपी मैं हूँ। तो मम्मी ने चेक किया, कहती हाँ सबने लगाया हुआ है। मैंने कहा बट फनी बात है, मुझे किसी ने मेरा हालचाल नहीं पूछा, अ, संयुक्ता कैसी है, बच्चे कैसे हैं, किसी ने नहीं पूछा। All they were interested in Maniesh Paul, not the Mickey I am. घर पे मैं मिकी हूँ।
The photo.
मैंने कहा तो वो मिकी को नहीं मिलने आए थे, वो maniesh paul को मिलने आए थे, वो मिल के गए। तो मैंने कहा तो वेर आई फेल्ट, मैंने कहा एज एन आर्टिस्ट कई बार हम मिस करते हैं कि हमें कोई हमारे बारे में नहीं पूछता, हमें हमारे फिल्मों के बारे में, नेक्स्ट शो कौन सा कर रहे हो, हाँ व्हाट नेक्स्ट, अरे यार तुम्हारा क्या लेना देना है।
नहीं, व्हाट नेक्स्ट, चाटे लगा दो। हाँ, मैंने कहा इनर पीस और मैं चली गई।
हाँ एब्सोल्युटली <laughs> यार, मतलब हम ना, अ, मुझे ये लगता है कि और आज की सोसाइटी में आई होप, अ, हम ये चेंज ला पाएँ कि we should know each other because of who we are rather than हम काम कहाँ करते हैं और कितने पैसे कमाते हैं और क्या गाड़ी चलाते हैं यार।
हम्म। And not what we do.
आई थिंक वो एक change we all should bring in and I hope that happens.
Inshallah, Ameen. That'll happen.
Yes, it will happen.
Cheers, man.
Cheers to that and thank you so much, Kubbra, for inspiring a lot of people.
Thank you so much.
ये बहुत बड़ी बात है और तुम एक ये चेंज लाई हो and I think I hope बहुत से लोग इस बात को समझें and thank you so much मुझे इतना टाइम देने के लिए। We love you.
I finally leave.
ये
I will go now. Please send me my cup.
Alright guys, thank you so much for watching the Maniesh Paul podcast और I am sure कि आपको KUBBRA की बातें सुन के बहुत अच्छा लगा होगा जैसे मुझे लगा। और आप अगर बहुत पसंद करते हैं तो आप प्लीज़ इस एपिसोड को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। और आज आप सबके लिए KUBBRA कुछ यहाँ पे लाई है। KUBBRA की पर्सनली साइंड ये जो बुक है मैं आपको भेजूंगा। आपको बताना है कि आज के एपिसोड में सिक्स्थ ऑफ जुलाई को KUBBRA कहीं जा रही थी, कौन सी जगह थी? आप कमेंट्स में लिखें। पहले तीन जो कमेंट्स होंगे उनको ये बुक पर्सनली साइन जो KUBBRA ने की है मैं आप तक पहुंचाऊंगा।